दिल्ली के अंदर सर्दियों में बढ़ने वाले प्रदूसर्ण को ध्यान में रखते हुए दिल्ली सरकार की तरफ से विंटर एक्षन प्लान बनाया जा रहा है जिसके लिए हमने 5 सितंबर को पहली दिल्ली के अंदर 30 विभाग जो अलग-अलग प्रदूसर्ण को नियंत्रित करने के लिए कंसर्ण है उन सभी विभागों के साथ जोईंट बैठकी थी जिसमें अलग-अलग विभागों को अलग-अलग लक्ष दिया गया था विंटर एक्षन प्लान में तयार करने के लिए 15 सितंबर को दुबारा इन विभागों की जोईंट बैठक हुई और सभी विभागों ने अपने-पने एक्षन प्लान को पर्यावरण विभाग को सौपा पर्यावरण विभाग के द्वारा 15 कॉइंट 15 सुत्री एक्षन प्लान पर काम किया गया है दिल्ली सरकार का विंटर एक्षन प्लान अब बन करके तयार हो चुका है 30 सितंबर को मने मुक्षन प्लान अरविन केजरिवाल जी इस 15 सुत्री एक्षन प्लान को दिल्ली के लोगों के सामने रखेंगे और उसी एक्षन प्लान के आधार पर सभी विभागों के साथ मिल करके सर्दियों में बढ़ने वाले प्रदूस्वन को नियंतित करने के लिए हम काम करेंगे इस बार कमिशन फार एयर क्वाल्टी मैनेज़्मेंट की तरफ से भी ग्रैब सिस्टम में थोड़ी थोड़ी तब दिलियां हुई है दिली के अंदर हम एक अक्टूबर से जो एयर क्वाल्टी मैनेज़्मेंट कमिशन की तरफ से जो एडवाईज दिये गए उनको भी मद्दे नजर रखते हुए अपने विंटर एक्षन प्लान में अपनी कार्योजना हम बना रहे हैं मुक्त तोर पर जो पहले से और अपमे जो परिवर्तन हुआ है दिली के अंदर जो दो हजार अठारा से इमर्जंसी रिस्पॉंस सिस्टम जो ग्रैब लागू किया जा रहा था उसका जो बेसिक आधार था वो पीम 2.5 और पीम 10 हुआ करता था पीम 2.5 और पीम 10 के आधार पर प्रदूसर्ण के अस्तर को पांच हिस्वों में डिवाइट किया जाता था पहले पहला मॉडरेट, दूसरा पूर, तीसरा वेरी पूर, चौथा सिवियर और पांच माथा सिवियर प्लस अब दिल्ली के अंदर पीम 2.5 और पीम 10 के आधार पर प्रदूसर्ण के अस्तर को मापने की जगह अब ग्रैफ सिस्टम में कमिशन ने 2022 से एर क्वाल्टी इंडेक्स के आधार पर अब मॉनिटरिंग की जाएगी और उसी के आधार पर ग्रैफ सिस्टम भी दिल्ली के अंदर लागू होगा पहले जो पांच कैटेगरी थी उसकी जगह चार कैटेगरी कर दी गई है पहला है पूर एर कुल्टी इसका 201 से 300 जो होगा वो पूर काटेगरी में लिया जाएगा वेरी पूर 301 से 400 एर कुल्टी इंडेक्स सिवियर 401 से 400 और सिवियर प्लस एर कुल्टी जो है वो 45s से प्लस इन चार काटेगरी में एयर क्वाल्टी इंडेक्स होगा और इसी की आधार पर ग्रैफ सिस्टम भी लागू किया जाएगा ग्रैफ सिस्टम में पहले कि जो इंप्लिमेंट का सिस्टम था उसमें जो थोड़ा सा चेंज किया गया है कि पहले जो वायू गुडवत्ता की जो इस्थिती होती थी खराब होने के बाद फिर उसको इंप्लिमेंटेशन की तरफ हम बढ़ते थे अब तीन दिन पहले अनुमान के आधार पर ग्रैफ सिस्टम इंप्लिमेंट होगा एर क्वालिटी इंडेक्स का आंकलन जो है वो आई आई टीम और आई अमडी इसके फारकास्ट के आधार पर किया जाएगा और उसके आधार पर ग्रैफ सिस्टम लागू होगा अभी खास्त और से जो धूल प्रदूसण है उसके लिए दिल्डी के अंदर अभी तक 20,000 वर किलोमेटर के उपर की जितनी साइट होती थी वहाँ पर एंटी स्मॉग गन लगाने की बादिता थी लेकिन अब उसमें परिवर्टन किया जा रहा है दिल्ली के अंदर 5000 से लेकर 20,000 वर कि मीटर तक की एरिया में जो निर्माड कारे हो रहे हैं वहाँ पर अब एंटी स्मॉग गन लगाना होगा 5000 से 10,000 वर्ग मीटर के जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं वहाँ पर एक स्मॉग गन लगाना होगा 10,000 से 15,000 वर्ग मीटर के जो निर्माड साइड हैं वहाँ पर दो एंटी स्मॉग गन लगाना होगा 15,000 से 20,000 वर्ग मीटर के जो निर्माड साइड हैं वहाँ पर तीन स्मोग गन लगाना होगा और 20,000 वर्ग से ओपर के जो निर्माट साइड हैं वहाँ पर चार स्मोग गन लगाना होगा तो दिल्ली के अंदर कल मैंने डीपी सीसी के सभी अधिकारियों के साथ बैठ़क की थी दिल्ली के सभी construction sites पे काम करने वाली एजिंसियों के साथ पिछली बार भी हमने मिल के काम किया था awareness काम किया था आज मैं आपके माध्यम से उन सभी लोगों से अपीर करना चाहता हूँ ये जो smoke gun लगाने का जो नया प्राओधान है अब 5000 से सुरू हो रहा है तो इसको जरूर आप फालो करें क्योंकि winter action plan के तहट जैसा हम हर बार anti-dust campaign चलाते हैं उस समय इस नियम को फालो करना निवारे होगा नहीं तो फिर इस तरह की sites जो इस नियम को फालो नहीं कर रही हैं उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी तो 30 तारीक को winter action plan मुखमंद्री जी announce करेंगे और उसके बाद हम लोग जमिन पे अपना action सुरू कर देंगे